नमस्ते दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए लेकर के आई हूँ एक बहुत ही स्वादिष्ट, टेस्टी, एकदम अनोखी और बिल्कुल नई सब्जी की रेसिपी और साथ में गर्मा गर्म काले चने की पूरी। तो चलिए बिना देर के इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए ना तो हमें आलू को एकदम बारीक बारीक काटना है और ना ही इसे घंटों उबालने का झंझट, ये कम टाइम में ही झटपट बनकर तैयार हो जाएगा। तो मैं यहाँ पर आलू को छील करके रख ली हूँ। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर छोटे साइज़ के पाँच छः आलू लिए हैं। अगर आपके पास बड़े साइज़ का आलू हो तो एक दो आलू से ही काम चल जाएगा। अब यहाँ पर लेंगे एक टमाटर और चाकू की सहायता से इस तरह से घुमाते हुए इसके जड़ को काट करके हटा देंगे और अब टमाटर को बराबर से दो टुकड़ा में काट लेंगे। तो इसी तरह से दोनों ही टमाटर को दो टुकड़ा में काट लेंगे। तो हमें इसे बारीक बारीक काटने का कोई भी ज़रूरत नहीं है। तो चलिए अब हम चलते हैं चूल्हे की तरफ। अब चूल्हा पर एक कुकर रखेंगे और इसमें डालेंगे एक चम्मच तेल। तेल गर्म होने के बाद इसमें डाल देंगे आधा चम्मच जीरा और आधा चम्मच पाँचफोरन। अगर आपके पास हींग हो तो आप हींग का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको एक बार बढ़िया से मिला लेंगे। अब इसमें टमाटर, आलू और हरी मिर्च डाल देंगे। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए हम लहसुन प्याज का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करेंगे और ना ही हम इसको छोटा-छोटा पीस में काटेंगे। अब मैं इसमें डाल रही हूँ आधा कटोरी भिगोया हुआ चना दाल। दाल डालने के बाद अब हम इसमें बाकी के सारे मसाले भी डाल देंगे। तो मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक से डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच हल्दी पाउडर। तो मैं यहाँ पर धनिया पाउडर घर का ही डाल रही हूँ, जिसमें ढेर सारे मसाले मिक्स होता है। अगर आप चाहे तो इसमें ऊपर से गरम मसाला भी डाल सकते हैं या फिर आपको जो मसाला पसंद हो वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इन सारे मसाले को एक बार आलू में अच्छे से मिला लेंगे। इसके बाद अब हम इसमें पानी भी डाल देंगे। तो पानी मैं इसमें दो कटोरा डाल रही हूँ और यहाँ पर पानी थोड़ा ज़्यादा ही डालेंगे। पानी डालने के बाद अब इसको एक बार अच्छे से चला देंगे और इसमें स्वाद अनुसार नमक भी डाल देंगे। तो मैं इसमें एक चम्मच नमक डाल दी हूँ। अब कुकर का ढक्कन लगाकर इसमें एक से दो सीटी बढ़िया से आने देंगे। दो सीटी लगाने के बाद गैस को मैं बंद कर दी थी और यहाँ पर देखिए कुकर भी ठंडा हो गया है। तो अब इसका ढक्कन खोल लेंगे। तो देखिए यहाँ पर सारे चीज़ एकदम बढ़िया से पक गया है। अब यहाँ पर लेंगे एक चम्मच या कोई चिमटा और इस तरह से टमाटर के छिलके को निकाल करके हटा देंगे। तो सारे टमाटर के छिलके को इस तरह से निकाल करके हटा देंगे। अब इसको हल्का हल्का इस तरह से मैश करेंगे। तो आलू को छलनी से हल्का हल्का दबाते हुए काटेंगे। तो देखिए बिल्कुल इस तरह से। दोस्तों, आपने तो कई तरीके से आलू चना की सब्जी बनाकर खाए होंगे, लेकिन आप लोग एक बार मेरे तरीके से बनाकर खाइएगा, शायद आप लोगों को भी ये सब्जी पसंद आए। तो देखिए मैं इसको अच्छे से मिला ली हूँ। तो चलिए अब हम इसमें फटाफट से तड़का लगाते हैं। तो पहले तड़का पैन में डालेंगे थोड़ा सा तेल या घी। तेल गर्म होने के बाद इसमें डालेंगे दो तीन सूखी लाल मिर्च और दो तीन दालचीनी का टुकड़ा और आधा चम्मच जीरा। इन दोनों को हल्का सा पका लेंगे और तेल को हल्का सा ठंडा कर लेंगे। ठंडा होने के बाद इसमें डाल देंगे आधा चम्मच कस्तूरी लाल मिर्च पाउडर और अब इस तड़का को सब्जी में डाल देंगे। तो लीजिए कम टाइम में झटपट टेस्टी आलू की सब्जी बनकर के तैयार है। इसके बाद यहाँ पर लेंगे एक ग्राइंडर जार और अब इसमें डालेंगे भिगोया हुआ चना। इसी के साथ इसमें डाल देंगे दो तीन हरी मिर्च और अगर आपके पास अदरक हो तो आप अदरक भी डाल सकते हैं। अब इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसको बढ़िया से पीस लेंगे। इसके बाद मैं यहाँ पर ले रही हूँ आटा और मैंने इसमें आधा छोटा चम्मच अजवाइन डाल दी हूँ। अब साथ में ही डाल देंगे आधा छोटा चम्मच नमक और अब इसमें ये पेस्ट डाल देंगे। तो सारे पेस्ट को निकाल करके आटे में डाल देंगे और अब इसको आटे में बढ़िया से मिक्स करेंगे। तो इसमें पानी का ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं पड़ेगा, हम इसको इसी पेस्ट में मिक्स करेंगे। आप यहाँ पर चना के जगह मूंग दाल या फिर आपके पास जो भी दाल हो आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आटे में अब बढ़िया से पेस्ट को मिक्स करेंगे और इसको मसलते हुए एक नॉर्मल सा डो बनाकर तैयार करेंगे। तो देखिए यहाँ पर मैं आटे का एकदम सॉफ्ट और चिकना सा डो लगा करके तैयार की हूँ। अब इसको एक दो बार बढ़िया से मसल लेंगे। अब आटे में से थोड़ा सा हिस्सा यानी एक छोटा सा बॉल के बराबर तोड़ करके निकाल लेंगे और इसको चकला पर रख कर के अच्छे से घुमा लेंगे। अब इसको हल्का सा दबा देंगे और इसके ऊपर थोड़ा सा सूखा आटा छिड़क करके लोई में अच्छे से लगा लेंगे। परथन लगाने के बाद अब इसको हल्के हल्के हाथों से बेलेंगे। इसे बेल कर एक छोटा सा रोटी की तरह बना लेंगे। तो मैं यहाँ पर तेल पहले ही गर्म होने के लिए रख दी थी। तो यहाँ पर तेल अब बढ़िया से गर्म हो गया है। तो इस तरह से इसमें पूरी डाल देंगे। पूरी डालने के बाद अब गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और पूरी को हल्का हल्का इस तरह से दबाएंगे। तो देखिए ये एकदम गुब्बारे की जैसा फूल गया है। अब इसको एक साइड से दूसरे साइड पलटा देंगे और इसे अलट पलट कर दोनों साइड से अच्छे से पका लेंगे। तो देखिए ये दोनों साइड से अच्छे से पक गया है। तो लीजिए दोस्तों, गर्मा गर्म चना की पूरी और साथ में टेस्टी aloo ki sabji बनकर तैयार है।